Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से सेशन में जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज। बहुत जबरदस्त तरीके से इसके अंदर हम करवा रहे हैं यहाँ पर कंटेंट को। और आज हमारा क्या कंटेंट है भाई कि define ebullioscopic constant, derive the relation between freezing point depression and molar mass of solute. जी हाँ, ये भाई आपको जुलाई 2023 में आया हुआ क्वेश्चन है और ट्रस्ट करो ये आपको आने वाले एग्जाम में भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए समझते हैं एक एक चीज को। ये दो क्वेश्चन को मिक्स करके बनाया है। तो पहला है कि Ebullioscopic constant, आपको पता है Ebullioscopic constant कहां से निकलता है? बॉइलिंग पॉइंट elevation वाले पार्ट में निकलता है। और नीचे क्या पूछा है? नीचे पूछा है Freezing point depression बताओ। मतलब दो अलग अलग कंटेंट को लेकर मिक्स करके नया कंटेंट बना दिया। समझ में आ रहा है? चलिए तो सबसे पहले समझेंगे डेफिनेशन को कि सर ये Ebullioscopic constant क्या होता है। तो अगर मैं बात करूं Ebullioscopic constant की, तो Ebullioscopic जो कांस्टेंट है इसको पहले समझने की कोशिश करेंगे कि Ebullioscopic constant होता क्या है। है तो बहुत इजी, बट फिर भी पता होना चाहिए कि क्या है। ध्यान से देखो जरा यहां पर, अगर मैं Ebullioscopic की बात कर रहा हूं तो अपने दिमाग में, अपने जहन में बिठा लो इस चीज को, ये सही मायने में मैं इसकी बात कर रहा हूं। देखो जनरली क्या होता है कि हमको पता है कि ये डेल्टा टीबी जो होता है वो equal to K B into M होता है, और इस केस में जो के बी है इसी का नाम है Ebullioscopic constant. सर इसका डेफिनेशन क्या होगा? तो हम बोलेंगे के बी जो है वो डेल्टा टीबी अपॉन एम के बराबर है, बट यहां पर अगर मैं एम इक्वल टू वन ले लूं तब ऐसे केसेस में जो मेरा के बी है वो डेल्टा टीबी के बराबर हो जाएगा। क्या ये कंसेप्ट समझ में आ रहा है? क्या ये कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको कि मैंने क्या बोला कि यस केबी जो है मेरा डेल्टा टीबी के बराबर हो जाएगा। इसका मतलब कि ebullioscopic constant is the boiling point elevation produced by one molal solution, जहां पर मेरा मोलालिटी वन होने वाला है। बस इसी चीज का आप क्या करेंगे बच्चा, यहां पर आंसर लिख देंगे। तो क्या होने वाला आंसर में, ebullioscopic, ebullioscopic constant, ebullioscopic constant is the boiling point elevation, ebullioscopic constant is the boiling point elevation, ebullioscopic constant is the boiling point elevation. फिर से देखो, ebullioscopic constant is the boiling point elevation produced by, produced by one molal solution. ध्यान से देखना बच्चा, one molal solution produced by one molal solution. एक मोलाल सॉल्यूशन के थ्रू जो प्रोड्यूस होता है उसको हम बोलेंगे Ebullioscopic constant. यहां पे दिखा सकते हैं, since Delta TB equal to K B into M if M equal to one, तो ऐसे केसेस में आपका जो के बी होगा वो डेल्टा टी बी के बराबर हो जाएगा। यही चीज़ आपको यहाँ पर स्पेसिफाई किया गया। अगर मैंने एम को वन ले लिया तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। यही आपका क्या है बच्चा, एक मार्क का इन्फॉर्मेशन है। कोई डाउट है किसी को? बहुत प्यारा सा आंसर, चेक कर लो, मैं आ जाता हूँ, चेक कर बच्चा, पहले एक एक चीज को देख लो। एक मार्क कैसे आएंगे, मिल गया सर, एक मार्क कैसे मिलेंगे, ebullioscopic constant समझ में आ गया। आप पूछ रहे हैं relation between freezing point depression and molar mass of solute. Sir ये कैसे करेंगे, समझाता हूं, समझाता हूं, सब पता चलेगा, सब पता चलेगा, बस आप देखते चलो। तो यहां पर रिलेशन समझना है। तो अब हमको पता है वी नो दैट, नहीं जानते हो फिर भी लिख दो यार, मालूम पड़ा बोलेंगे सर बाजू से मैंने छापा ये, तो भी लिख दो वी नो दैट। क्या जानते हो कि डेल्टा टीबी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम होता है, राइट। या तो यहां से पुराना बेसिक नहीं लेके चलना है अपने को, जो पीछे लिया था, के बी इंटू एम होता है, ये इक्वेशन हम जानते हैं। अब इस इक्वेशन को, मेन इक्वेशन है हमारा ये, इसको इक्वेशन नंबर वन ले लो, कोई दिक्कत नहीं, ये इक्वेशन नंबर वन है मान लो। यहाँ पर वेयर स्पेसिफाई कर दो, लेकिन हमको टीबी के लिए पूछा है कि टीएफ के लिए पूछा है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या पूछा जरा पढ़ो। अरे सर यहाँ तो Freezing point depression पूछा है। अरे यार कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तो Freezing point depression है तो बच्चा तो हमको Freezing point depression का रिलेशन निकालना पड़ेगा। मतलब ये क्वेश्चन को पढ़ना है अच्छे से एग्जाम में, तो बन जाएगा delta T F equal to K F into M बन जाएगा। क्लियर है एकदम पिक्चर? क्वेश्चन को पढ़ना, जल्दबाजी में गड़बड़ी मत कर देना। आप क्या करेंगे, ये हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया, स्पेसिफाई कर दो भाई के एफ क्या है, वेयर के एफ जो होगा वो मेरा हो जाएगा क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। क्या बन जाएगा बच्चा, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। और एम क्या होगा, एम होगा मेरा मोलालिटी, एम क्या होगा मेरा मोलालिटी होगा। अब हम बोलेंगे यहां पर सिंस, अब हमको जानना पड़ेगा कि यार मोलालिटी का फॉर्मूला क्या होता है। Since molality equal to, sir molality क्या होता है, तो मोलालिटी होता है मोल्स ऑफ अ solute, ध्यान से सुनना बच्चा, moles of a solute divided by mass of a solvent, mass of a solvent, वो भी किसमें, केजी में चाहिए। कोई दिक्कत? मतलब अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बोले तो small M equal to N two upon W one होता है, लेकिन डब्ल्यू वन होना चाहिए केजी के अंदर। बहुत से लोग कंफ्यूज कि सर मोलालिटी अगर ये है तो मोलारिटी किसको बोलते हैं? मोलालिटी और मोलारिटी में बहुत माइनर डिफरेंस है। मोलारिटी जब बोलेंगे ना मोलारिटी, तो इसका मतलब कि लीटर, और लीटर मतलब यहां पर हो जाएगा आपका volume of the solution litre में, नीचे वॉल्यूम आएगा मोलारिटी में, और मोलालिटी में नीचे मास आ जाता है। ये मेरा इक्वेशन नंबर टू हो गया। देखते चलो देखते चलो, इक्वेशन नंबर टू हो गया। मजा आ रहा है बहुत ज्यादा सर, धमाल हो रहा है एकदम। अब ये तो फॉर्मूला पता चल गया, लेकिन सर इस फॉर्मूले में एन टू क्या है वो समझ में नहीं आ रहा है। तो देख भाई यहाँ पर एन टू क्या है, देखो जरा। अब हम लेने वाले हैं कि एन टू क्या होता है। अब हमको पता है अगेन सिंस जो एन टू होगा ना, मोल क्या होता है, mass upon molar mass. N two है तो हम बोलेंगे W two upon M two बराबर, एंड एंड जो डब्ल्यू वन है वो मुझे लेना पड़ेगा। तो मैं यहां पे लेता हूं कि let the mass of a solvent, since N two इसके बराबर है और मास को लेने वाला, the let the mass of a solvent जो है, मान के चलो कि मेरा मास जो है बच्चा वो डब्ल्यू वन ग्राम है, ऐसा मैंने मान लिया है। अब इसीलिए हम ऐसा बोलेंगे कि मास ऑफ अ सॉल्वेंट को जब हम किलोग्राम में लेंगे तब हमारा आंसर बन जाएगा W one upon one thousand. समझ में आया? दैट इज किलोग्राम. कोई डाउट है बच्चा? कोई कंफ्यूजन किसी को भी कहीं पर भी? कोई डाउट नहीं है सर। ये दोनों इंफॉर्मेशन को ना हम इक्वेशन नंबर टू में पुटअप कर देते हैं। तो substitute these value, substitute these values, substitute these values in equation number two. Equation number two में हम क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट करेंगे। तो सर हमारा स्मॉल एम क्या बन जाएगा, स्मॉल एम बन जाएगा W two upon M two. इसको हमने डिवाइड कर दिया। जब डिवाइड किया तो ये भाई साहब आ जाएंगे W one upon one thousand. समझ में आया बच्चा? देखो मैंने क्या किया, जरा सोचो पहले। एन टू मैंने लिया, एन टू का वैल्यू रख दिया सर। डिवाइड को मैंने क्या किया, इस तरह से दिखाया, और डब्ल्यू वन जो केजी में होना चाहिए तो केजी में इस तरह से होगा, W one upon one thousand. अब मैं इसको क्या करूंगा, क्लास सेवन का मैथ्स अप्लाई करने का। डिवाइड को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो बाकी लोगों को क्या करेंगे बच्चा, हम पलटी मार देंगे। ये आ गया एक हज़ार और ये आ जाएगा डब्ल्यू वन। क्या ये बात एकदम क्लियर है? एकदम अच्छे से समझ में आया? बहुत बढ़िया समझ में आया। ये क्या हो गया सर, हमारा इक्वेशन नंबर थ्री हो चुका है। ये हमारा इक्वेशन नंबर थ्री हो चुका है। आप क्या करेंगे, substitute equation number three in equation number one. खत्म, कहानी खत्म हो रही है। देखो यहां पर, तो substitute equation number three, substitute equation three in equation one, substitute equation three in equation number one. Sir ये कैसे करेंगे? यहां पर हमारा हो जाएगा डेल्टा टी एफ जो होगा that is going to equal with K F into K F into K F into, अब ये स्मॉल एम की जगह पे ये पूरा डालेंगे W two upon M two, देख लो W two upon M two, W two upon M two into one thousand divide by W one. क्या ये बात समझ में आई? And this is my final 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 answer. कोई दिक्कत है? सबको समझ में आया क्या हो गया आंसर? कोई कंफ्यूजन बच्चा? कहीं पर भी चीजें एकदम क्लियर हो रही हैं? फिर से जरा देख लो एक बार, स्टार्टिंग से जरा देख लो एक बार फिर से, पूरा स्टार्टिंग से देखो क्या बताया मैंने। सबसे पहले ebullioscopic constant का डेफिनेशन, यस सर पूरा प्रॉपर डेफिनेशन समझ में आ गया कि भाई जो delta T B equal to K B into M होता है, लेकिन एम की जगह पे अगर मैं वन ले लूँ तो मेरा के बी ही मेरा डेल्टा टी बी बन जाएगा। इसका मतलब कि ebullioscopic constant is boiling point elevation produced by one molal solution. ये डेफिनेशन हो गया, ठीक है, ये रेफरेंस के लिए मैंने दिया था आपको। और यहाँ पर आ गया आपके लिए प्रॉपर डेरिवेशन। कौन सा डेरिवेशन सर? ये कि we know that delta T F equal to K F into M, बाद में हमको के एफ क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है, एम मोलालिटी है, तो पहले मैंने मोलालिटी निकाला, फिर मोलालिटी निकालने के बाद मैंने क्या किया, मुझे मिला N two upon W one, N two निकाल दिया, मुझे पता है एन टू क्या होता है, एन का फॉर्मूला क्या होता है जिसको नहीं पता है, एन मतलब मोल, मोल किसको बोलते हैं बच्चा, मोल का फॉर्मूला होता है मास अपॉन molar mass, ठीक है, मास अपॉन molar mass, ठीक है, समझाने के लिए रख दिया। फिर उसके बाद मैंने मास हमारा जो सॉल्वेंट का डब्ल्यू वन ग्राम है किलोग्राम में लिया, इस तरह से पुटअप करते जाओ, आपको आंसर यहाँ पे चमचमाता हुआ मिल जाएगा। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये आपको जो छोटा सा सेशन है बहुत ज़बरदस्त समझ में आएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों मित्रों यारों में शेयर जरूर करो, और अगर चैनल पे आप पहली बार हो तो इसको सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, जय हिंद।